गेहूं की फसल में हमें आखिरी सिंचाई कब करनी चाहिए, इस सवाल का जो जवाब है वह 80 से लेकर 90 प्रतिशत किसान भाइयों को नहीं पता। ऐसे में क्या होता है किसान भाइयों कि यदि हमारी गेहूं की फसल को पानी की आवश्यकता नहीं है और हमने पानी लगा दिया तो हमारी जो गेहूं की फसल है वह गिर सकती है और कभी-कभी तो पूरी तरीके से बिछ जाती है, जिससे हमें काफी नुकसान होता है। प्रति एकड़ दो से तीन क्विंटल किसान भाइयों हमारी पैदावार कम हो जाती है। और यदि हमने ध्यान नहीं दिया, हमारी गेहूं की बालियों में दाना भराव के समय पर पानी की आवश्यकता रही और हमने सिंचाई नहीं करी तो भी किसान भाइयों काफी ज्यादा नुकसान होगा, क्योंकि बालियों में दाने का भराव अच्छे से नहीं हो पाएगा और दाने की क्वालिटी भी किसान भाइयों अच्छी नहीं रहेगी, दाने छोटे और पतले हो जाएंगे। ऐसे में यह जानना बहुत जरूरी है कि हमें आखिरी सिंचाई कब करनी चाहिए। तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गेहूं की किस अवस्था पर आपको आखिरी सिंचाई करनी चाहिए, जिससे आपकी जो पैदावार है वह भरपूर आपको मिल सके। साथ ही किसान भाइयों, चैनल पर यदि हमारे पहली बार आप आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। तो सबसे पहले आइए जानते हैं कि हमें गेहूं की फसल में आखिरी सिंचाई कब करनी चाहिए। किसान भाइयों, गेहूं में आखिरी पानी हमें कब लगाना चाहिए यह निर्भर करता है कि हमारी मिट्टी किस प्रकार की है। यदि आपकी जो मिट्टी है दोमट है, सामान्य मिट्टी है किसान भाइयों, तब आप अपने गेहूं की फसल में जो आखिरी सिंचाई है उस अवस्था पर करें। जब गेहूं के दाने में दूध पूरा भर जाए, उसके बाद जब दाना थोड़ा-थोड़ा सख्त हो जाए, इस अवस्था पर किसान भाइयों आपको गेहूं की फसल में अंतिम सिंचाई करनी चाहिए। यदि इस समय आप अंतिम सिंचाई करेंगे किसान भाइयों तो जो नमी है आपके गेहूं के पकने समय तक रहेगी और आपको अच्छी पैदावार प्राप्त होगी। लेकिन यह भी ध्यान रहे किसान भाइयों कि सभी किसान साथियों की जो मिट्टी है वह दोमट सामान नहीं रहती। कुछ किसान भाइयों की मिट्टी जो है वह हल्की है, रेतीली है। ऐसे में हमें आखिरी सिंचाई कब करनी चाहिए या किसान भाइयों टोटली दूसरी प्रकार से निर्भर करता है। यदि आपकी मिट्टी हल्की है किसान भाइयों, तब आपको गेहूं में जो आखिरी पानी है तब लगाना है जब आपका गेहूं का जो दाना है किसान भाइयों वह काफी ज्यादा सख्त हो जाए, उसमें पूरी तरीके से दूध भर जाए, दाना ज्यादा सख्त हो जाए, उस समय पर यदि आप आखिरी सिंचाई करेंगे तो किसान भाइयों आपके पकने समय तक नमी बरकरार रहेगी। क्योंकि जो हल्की जमीनें होती हैं किसान भाइयों उनमें सामान्य के अपेक्षा काफी ज्यादा सिंचाई की आवश्यकता होती है, क्योंकि नमी उन खेतों से काफी जल्दी किसान भाइयों समाप्त हो जाती है। और यदि किसान भाइयों गेहूं की बालियों में दाना भरते समय नमी अच्छी नहीं रहेगी तो निश्चित ही आपकी जो पैदावार होगी किसान भाइयों वह काफी ज्यादा कम हो सकती है।
तो आपको इस हिसाब से आखिरी सिंचाई करनी है। सिंचाई आखिरी करते समय भी किसान भाइयों कुछ बातों का आपको बहुत ही जरूर से ध्यान रखना चाहिए। जैसे किसान भाइयों, आपके क्षेत्र के मौसम के अनुसार यदि अभी आपके क्षेत्र में लगातार तेज हवाएं चल रही हैं तो बिल्कुल भी आपको सिंचाई नहीं करनी चाहिए। एक से दो दिन का इंतजार करिए किसान भाइयों, जब आपके क्षेत्र में हवाएं बहुत ही धीमी हो जाएं फिर आपको शाम के समय पर सिंचाई करनी चाहिए, ताकि आपके पौधे को प्रॉपर नमी भी मिल सके किसान भाइयों, और आपकी गेहूं की जो फसल है वह गिरे भी नहीं, नुकसान भी काफी कम हो। और साथ ही किसान भाइयों, इस समय आप अपने गेहूं की पैदावार भी बढ़ा सकते हैं। यदि आपने शुरुआती अवस्था में किसान भाइयों पोटास का इस्तेमाल नहीं किया था तो इस समय पर आप जीरो जीरो पचास पोटास का स्प्रे करके भी अपने गेहूं की जो पैदावार है पंद्रह से लेकर बीस प्रतिशत तक बढ़ा सकते हैं। यदि आपकी गेहूं की बालियों में दाने का भराव हो रहा है किसान भाइयों और इस स्प्रे का आप प्रयोग करते हैं तो निश्चित ही आपकी गेहूं की जो पैदावार होगी वह आपको काफी बढ़िया मिलेगी, क्योंकि पोटाश डालने से किसान भाइयों गेहूं के पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, अधिक तापमान से भी आपकी गेहूं की फसल बचेगी, साथ ही गेहूं के बालियों में भरपूर दाने का भराव होगा, एक भी बाली खाली नहीं रहेगी और दाने किसान भाइयों आपके मोटे, चमकदार और वजनदार होंगे। जीरो जीरो पचास की यदि हम मात्रा की बात करें तो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लगभग एक केजी लेना है। 150 लीटर पानी में इसका घोल बनाकर स्प्रे कर देना है। बढ़िया और शानदार रिजल्ट मिलेगा आपको किसान भाइयों। गर्मी की मार से भी आपकी जो गेहूं की फसल है वह बच जाएगी। तो किसान भाइयों, यह थी हमारी आज की जानकारी। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।